नमस्कार, news 24 देख रहे हैं आप। मैं हूं आशुकेश तिवारी, मेरे साथ है Sukesh Ranjan और आप news 24 का खास कार्यक्रम देख रहे हैं। 24 की race batayenge sukesh। Jharkhand में खेला हो गया है। झारखंड के सीएम Hemant Soren गिरफ्तार हो चुके हैं, ईडी ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है और अब बताया जा रहा है कि झारखंड के नए सीएम champai soren होंगे, उनके नाम को आगे किया गया है। लेकिन यहाँ पे कुछ दिक्कतें हैं। दिक्कतें ये हैं कि Hemant Soren को गिरफ्तार हुए 12 घंटे हो चुके हैं, लगभग उससे ज्यादा भी हो रहे होंगे। कुछ ही देर में उन्हें ईडी पेश भी करेगी। हो सकता है कि अभी जब तक आप ये वीडियो देख रहे होंगे तब तक उन्हें पेश कर दिया जा चुका हो, लेकिन अभी तक गवर्नर की तरफ से बुलावा नहीं किया गया है, बुलाया नहीं किया गया है पार्टियों को कि आप आइए, सरकार बनने का जो दावा है, जो आपका बल है, जो विधायकों का साथ है, उसे पेश कीजिए, मेजोरिटी दिखाइए। अभी तक ऐसी कोई बात नहीं कही गई है। और यह भी बताया जा रहा है कि अभी राज्यपाल और वक्त लेंगे। लगातार champai soren की तरफ से फोन किया जा रहा है, वक्त मांगा जा रहा है राज्यपाल से, लेकिन अभी तक कोई वक्त नहीं मिला है, कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। सर, ये क्या हो रहा है झारखंड में? क्या फिर से यहाँ पे भी कुछ बड़ा होने वाला है?
देखिए, गवर्नर्स की जो सेलेक्टिव स्टडी है और जो उनके काम करने का तरीका है, उस पे विपक्ष लगातार हमलावर रहा है पिछले कुछ दिनों से।
जी। जी।
झारखंड में क्या हो रहा है, तो झारखंड की स्थिति बताते हुए विपक्ष पे किस तरीके से नकेल साधने की कोशिश है, इस पे चर्चा करते हैं।
हम्म। जी।
आपने कहा कि गवर्नर ने समय अभी तक नहीं दिया है, ओथ अभी तक नहीं हुई है, क्या हो रहा है?
जी। जी।
तो सत्ता पक्ष वहां यही पूछ रहा है कि क्या हो रहा है, हमारे पास नंबर्स हैं।
हम्म।
उन्होंने 43 विधायकों के समर्थन की चिट्ठी गवर्नर को सौंपी है।
जी।
झारखंड विधानसभा की स्ट्रेंथ है 81, 41 चाहिए मेजॉरिटी प्रूव करने के लिए, उनके पास 43 हैं।
सरकार
उनके मुख्यमंत्री ने इस्तीफा दिया, विधायक दल ने एक नया नेता चुना, क्लेम स्टेक किया, कायदे से आपको शपथ दिला देना चाहिए।
हम्म। जी।
मैंने कहा कि ये जो सेलेक्टिव आउटरीच है या स्टडी है सिचुएशन को कैसे देखना है, उसको लेकर सवाल हमेशा उठते रहे हैं।
जी।
मुझे 23 नवंबर 2019 ध्यान आ रहा है। 23 नवंबर 2019 महाराष्ट्र में एक ऐसा दिन था जिस दिन सुबह सुबह 4 या 5 बजे मुख्यमंत्री की शपथ हो गई।
जी।
इतने दिन की जर्नलिस्टिक करियर में मुझे
हम्म।
सुबह सुबह फोन आया तब पता लगा कि किसी स्टेट में शपथ हो गई है और मैं सोता रहा।
सुबह
तो वहां गवर्नर ने स्टडी कर ली
हम्म।
कि मेजॉरिटी है, ब्रेकअवे फैक्शन अजीत पवार उस समय भी टूटे थे शरद पवार से और देवेंद्र फडणवीस के साथ, देवेंद्र फडणवीस सीएम हो गए और वो डेप्यूटी सीएम हो गए।
जी।
वहां ये बड़ा स्मूथ था और सुबह सुबह उनको लग गया कि आ, मैं कन्विंस्ड हूं, इनके पास नंबर्स हैं, सरकार बन गई।
हम्म हम्म। जी।
तो कहा यह गया कि भाजपा की सरकार बननी थी, इसलिए गवर्नर कन्विंस्ड हो गए। यहां नंबर्स हैं,
हम्म।
पेपर्स पे हैं,
जी।
लेकिन गवर्नर जो है वो लीगल लीगली उसको स्टडी कर रहे हैं कि हमको क्या करना चाहिए। ऐसा एक दो बार नहीं, अभी हाल की घटना देख लीजिए। nitish kumar एनडीए छोड़ते हैं, राजद के साथ चले जाते हैं।
जी।
अभी राजद को छोड़ दिए, बीजेपी के साथ चले आए एनडीए में वापस।
एनडीए।
उसी दिन, और कांग्रेस ने यह कहा भी है, उसी दिन उन्होंने इस्तीफा दिया, उसी दिन शाम को उन्होंने मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली।
जी।
कहा जा रहा है कि बीजेपी सरकार
हम्म। बननी थी इस वजह से।
बननी थी, एनडीए सरकार बननी थी, इसलिए स्मूथली हो गया। यहां नहीं है बीजेपी की सरकार बननी, तो स्टडी हो रहा है।
तो बातचीत हो रही है। जी।
अब थोड़ा आपको विधानसभा का
चुनाव नंबर्स
स्ट्रेंथ बता दें कि क्या है। आपने देखा होगा, अगर टेलीविजन देखा हो और इसमें इंटरेस्टेड हो आपकी क्या हो रहा है, फिर हम लार्जर सवाल पे आएंगे कि विपक्ष को ही टारगेट क्यों किया जाता है।
क्या क्यों किया जा रहा है?
jmm के 29 विधायक हैं, कांग्रेस के 17 विधायक हैं, सीपीआई एमएल के एक, आरजेडी के एक, वहां एक नॉमिनेटेड विधायक होता है जिसको वोटिंग का राइट होता है।
जी।
तो ये संख्या जो है वो उनतीस, दस, उनतालीस, छह, पैंतालीस, छियालीस और तीन, उनचास, उनचास की संख्या इनके पास है।
जी।
बीजेपी वहां 26 सीटें जीती थी, आजसू उसके साथ है तीन, एनसीपी की एक सीट थी जो आजकल अजित पवार गुट के हो गए हैं तो वो उस तरफ है, और दो इंडिपेंडेंट है, तो वो 26,
तीन। तीन। तीन उनतीस इकतीस बत्तीस।
32, तो वो मेजोरिटी मार्क से काफी पीछे है।
जी।
अब ये सवाल होगा कि भाई अगर उनचालीस है तो उसमें से 43 क्यों, 43 के समर्थन की चिट्ठी क्यों है, या 43 लोग ही क्यों?
हम्म। जी।
फिगर कर रहे हैं वहां। इसका मतलब कुछ टूट की गुंजाइश इसमें है, लेकिन अभी जो टूटने की स्थिति है या की जो शर्त है उसमें टू थर्ड टूटना चाहिए, तो कायदे से ये टूट नहीं मानी जाएगी।
जी। हम्म, हम्म। जी।
जो विधायक वहां थे, एक आध किसी की तबीयत खराब है, किसी का किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है, मुझे जानकारी मिली, वो नहीं है, एक आध और विधायक नहीं है किसी वजह से, लेकिन संख्या जो है वो पांच या चार कम हो रही है। वो कहां है?
जी।
एक तो स्पीकर होंगे, एक खुद है सोरेन साहब।
हम्म।
तो क्या इसको देखते हुए भाजपा ने ये ऑपरेशन किया है कि इनमें टूट हो सकती है? और इसीलिए कहा जा रहा था कि कल्पना कल्पना सोरेन को बनाना चाहते थे, सब राजी नहीं थे, इसीलिए champai soren पे आना पड़ा।
और थोड़ा और टाइम मिल जाएगा। हम्म।
हालांकि वो भी उनके ट्रस्टेड बताए जाते हैं।
हम्म। जी।
इसमें एक अपॉर्चुनिटी देख रही है भाजपा क्या कि टूट है,
कोशिश कर लेते हैं।
फर्दर इसमें क्रैक्स डेवलप किए जा सकते हैं, इंजीनियर किए जा सकते हैं, इसीलिए ये देरी हो रही है क्या?
जी।
एक मन में संशय आता है।
हमेशा।
और जो मैंने आपको दूसरी चीजें बताई, महाराष्ट्र का एग्जाम्पल दिया, बिहार का एग्जाम्पल दिया, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो आपको इस तरफ इशारा करते हैं कि जहां भाजपा की सरकार बननी होती है, चूंकि केंद्र में भाजपा की सरकार है, अधिकतर गवर्नर्स जो है वो भाजपा के द्वारा अपॉइंट, भाजपा सरकार के द्वारा अपॉइंटेड है, इसलिए आरोप लगता है कि वहां बड़े स्मूथली हो जाता है, वहां फैसिलिटेट किए किए जाते हैं, की जाती हैं ऐसी सरकारें।
एग्जाम। हम्म।
तो इसीलिए शक होता है कि आखिर क्यों ऐसा है कि नंबर्स होते हुए भी सरकार बनाने से रोका जा रहा है। अभी तक जब हम बात कर रहे हैं सरकार वहां नहीं बनी, बार बार फोन किया जा रहा है गवर्नर हाउस में, समय मांगा जा रहा है, अभी तक उनको समय मिला नहीं।
नहीं बनी। नहीं मिला है। लेकिन सर सवाल यही है कि विपक्ष के साथ अगर ऐसा व्यवहार होगा तो लोगों तक भी ये मैसेज जाएगा कि बस आपको क्या करना है, सरकार को तोड़ना है, किसी को गिरफ्तार कराना, वक्त खुद पे खुद मिल जाएगा आपको सरकार बनाने के लिए। ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस से या फिर एक संवैधानिक या डेमोक्रेटिक सिस्टम से लोगों का भरोसा तोड़ेगा, ये खराब है आगे चल के।
नहीं, ये तो है, इस पे एक, एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि क्या सरकारें ऐसी चलेंगी, क्या सरकारें ऐसे बनाई जाएंगी। लेकिन ये एक बड़े सवाल की तरफ हमको ले जाता है कि क्या ये सेलेक्टिव आउटरीच जो है करप्शन के खिलाफ, ये एक बड़ा मुद्दा है क्या?
तो ऑपोजिशन।
जितने लोगों के खिलाफ आप मामले देख रहे हैं वो अधिकतर, अधिकतर नहीं, करीब 99% आपको अपोजिशन के खिलाफ मिलेंगे। कौन है जद में, कौन गिरफ्तार हो गया?
हम्म, जी।
Hemant Soren, जब मैं बात कर रहा हूं वो कोर्ट के सामने पेश किए जा रहे हैं। कौन समन टाल रहा है? अरविंद केजरीवाल, उनको भी बुलाया जा रहा है।
हम्म, वो भी डाल रहे।
सरकार चली गई है, उसके बाद से लगातार पेशी हो रही है, पहले भी हुई थी, लेकिन अब उसकी उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ गई है।
हम्म हम्म।
एक दिन लालू यादव पेश हुए, Tejashwi Yadav पेश हुए, फिर 9 तारीख को सुन रहा हूं राबड़ी देवी और उनकी बेटियों को बुलाया गया है।
जी। Tejashwi Yadav पेश हुए हैं।
मामला पुराना है,
हम्म।
लेकिन अभी उसमें तेजी है।
अब चुनाव भी तो है।
रोहित पवार, एक ही तरह के मामले हैं, कहा जा रहा है अजित पवार और रोहित पवार पे, अजित पवार डेप्यूटी सीएम है,
जी। तो उनको तो नहीं जा रहा होगा फोन।
रोहित पवार अजित पवार गुट में है, वो लगातार बुलाए जा रहे हैं। मेरी जानकारी में शायद आज भी उनको बुलाया गया है या समन दिया गया है। इसलिए एक बड़ा वर्ग ये मानने लगा है कि ऐसा क्यों है कि आपके रडार पे, ईडी के रडार पे हेम, Hemant Soren हैं, लालू यादव हैं, Tejashwi Yadav हैं, अरविंद केजरीवाल हैं, रोहित पवार हैं, शिवसेना के कुछ विधायक हैं।
हम्म।
वो ऐसे ऐसे पद पे नहीं है कि उनके बारे में ज्यादा चर्चा हो, लेकिन शिवसेना के विधायक बुलाए जा रहे हैं।
लेकिन है उसमें।
संजय राउत जेल में थे, जब तक नवाब मलिक अजीत पवार के साथ नहीं थे तब तक वो दिक्कत में थे, बहुत दिनों तक जेल में थे। अब शायद उन्होंने पाला बदल लिया है, पता नहीं उनके पास फिर फोन गया कि नहीं, उनके पास ईडी की कोई टीम आई कि नहीं।
जी।
तो ये तमाम चीजें इस तरफ इशारा करती हैं कि ये जो ईडी की कार्रवाई है और खासतौर पे जो पॉलिटिकल लोगों के खिलाफ कार्रवाई है, उसमें 95% अपोजिशन के लोग हैं। और बार बार कहा जाता है कि कन्विक्शन रेट, इस पे मैं पहले एक बार वीडियो कर चुका हूं, आप जाके देख सकते हैं कि उनका कन्विक्शन रेट क्या है।
और सर इसका कन हाँ, बात बात कर चुके हैं इस पर।
ईडी अपना कन्विक्शन रेट बहुत बताती है, लेकिन ऐसे पॉलिटिकल मामलों में कन्विक्शन रेट कितनी है और रडार पे कौन लोग हैं, उनमें से 95% विपक्ष के लोग हैं कि नहीं, इसका कोई माकूल जवाब आपको नहीं मिलता है।
सर एक सवाल ये भी है कि जब भी ईडी किसी को पकड़ती है, गिरफ्तार करे, खासकर विपक्ष के नेता, तो सरकार हमेशा बोलती है कि आपको समन भेजा गया, आप जाइए पूछताछ के लिए, जो पूछेंगे अगर आपने कुछ नहीं किया तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। लेकिन सर दिक्कत वहीं पे खड़ी हो जाती है कि आपको जो ईडी के कानून है जिसके अंतर्गत आपको गिरफ्तार किया जाता है, वो उसमें बहुत ही ज्यादा पावर है सरकार के पास, अथॉरिटीज के पास। तो अगर आप जाएंगे भी पेश होने के लिए तो आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा और उसमें बेल भी मिलना आपको बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। अब इस केस में एक तो चलिए आप कार्रवाई कर रहे हैं, फिर आप समन भेज रहे हैं, फिर आप आरोप भी लगाते हैं कि आप नहीं आ रहे हो, आप आते हैं तो आपको गिरफ्तार भी कर लिया जाता है। मतलब ये विपक्ष के लिए वो वाला सिचुएशन हो गया, जाए तब भी गिरफ्तार होंगे, नहीं जाए फिर।
ये डबल एज स्वॉर्ड है। एक पब्लिक में ये मैसेज जाता है कि ये समन से बच रहे हैं, इसका मतलब दाल में कुछ काला है।
हाँ। जी।
अगर आप वहां जाते हैं तो पीएमएलए कानून ऐसा है कि गिरफ्तार अगर होंगे तो जल्दी आपको बेल मिलेगी नहीं।
हम्म। जी।
जब आप जेल में होंगे तो कहा यह जाएगा कि कुछ किया नहीं तो जेल में क्यों है।
हाँ।
तो ये एक ऐसी स्थिति है और इसमें लोगों के मन में भरोसा तब होता जब एक क्रॉस पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम, इस देश की जनता ये मानने को तैयार है क्या कि सिर्फ विपक्ष बेईमान है, भ्रष्टाचारी है, कोई भ्रष्टाचारी नहीं बचना चाहिए। भ्रष्टाचार के खिलाफ एक वॉर होनी चाहिए, एक लड़ाई होनी चाहिए, एक जंग होनी चाहिए।
जी।
लेकिन भ्रष्टाचार के खिलाफ इस जंग में जितने भ्रष्टाचारी हैं उन पे वार होना चाहिए।
वो सब
उसमें कि ये हमारे पक्ष का है, जब तक हमारे पक्ष में है तब तक ठीक है, दूसरी तरफ गया तो भ्रष्टाचारी है, या जब तक दूसरी तरफ है तब तक भ्रष्टाचारी है, हमारी तरफ आया तो ठीक हो गया।
तब तक गए। हम्म। आ गया था तो ठीक हो गया।
और मौका तब मिलता है जब प्रधानमंत्री जैसे पद पे बैठे हुए व्यक्ति जब भाषणों में ये कहते हैं कि सत्तर हजार करोड़ का भ्रष्टाचार महाराष्ट्र में हुआ,
जी।
चार दिन के बाद जो आरोपी हैं वो सरकार में होते हैं, जिनके खिलाफ आपके लोग पानी पी पी के जिनको कोस रहे थे, हसन मुशरिफ जैसे लोग, वो सरकार में मंत्री हैं,
हम्म। फाइनेंस मिनिस्टर मिल जाता। अब
छगन भुजबल सरकार में मंत्री हैं, प्रफुल्ल पटेल पाला बदल लिए तो पता नहीं ED का नोटिस अभी उनके पास गया है कि नहीं, उनकी कुछ प्रॉपर्टी अटैच की गई थी, ऐसी जानकारी थी।
हम्म।
अजीत पवार को कभी ED के चक्कर लगाता हुआ तो नहीं देखा किसी ने जब से वो दूसरी तरफ गए।
नहीं, हाँ, नहीं देखा, नहीं देखा।
ये रोहित पवार, ये रोहित पवार ही, रोहित पवार ही चक्कर क्यों लगाए?
फाइनेंस मिनिस्ट्री अलग मिल गया। हाँ।
तो इसलिए आपको उस तरफ ये, ये पूरा वा, ये, ये सारे वाक्य आपको सोचने पे मजबूर करते हैं कि क्या ये जो पुराना एक गाना था ना कि अपनों पे करम गैरों पे सितम, तो वो है क्या?
जी।
इधर you are with us और you are with corruption.
हम्म।
ये आपको पेंट करने की कोशिश हो रही है और इसीलिए कहा जा रहा है कि विपक्ष जब मतलब पूरा विपक्ष ही घेरे में है। ऐसे में जबकि 24 का चुनाव नजदीक आता जा रहा है, एक एक करके विपक्ष के लोग ही आपके रडार पे हैं और उन, उन पे सही सही निशाना लगाया जा रहा है ताकि डेमोलिश किया जा सके विपक्ष को।
निशाने पे हैं।
ये आरोप इसमें कई बार आपको सब्सटेंस दिखता है जब विपक्षी आरोप लगाता है।
मतलब बेसिकली जो आरोप लगाए जा रहे हैं, देखिए राज्यपाल से अभी तक कोई टाइम नहीं मिला है, शाम को मिले, कल मिले, कब मिले, किसी को नहीं पता है। लेकिन ये जो आरोप है कि विपक्ष को डिमोलिश किया जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ उनको एक सेलेक्टिव विक्टिम, एक सेलेक्टिव अपराधी के तौर पे दिखाया जा रहा है, और, और इस तर्क को सपोर्ट करने के लिए बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपने सुने भी।
ये बात सही है कि गिरफ्तारी, गिरफ्तार अगर आप पेश नहीं होते हैं तो बोला जाता है कि अगर आपने कोई गलती नहीं की है तो आप पेश क्यों नहीं हो रहे हैं, और अगर आप जब पेश होते हैं तो आपकी गिरफ्तारी हो जाती है और आपके पास मैसेज क्या जाता है कि गिरफ्तार हो गए। गिरफ्तार क्यों हुए? अगर कुछ नहीं किए होते तो क्यों गिरफ्तार होते? अब इसके पीछे की स्टोरी क्या होती है अब तक नहीं पहुंच पाती है और वही स्टोरी हम पहुंचाने की कोशिश करते हैं आप तक अपने शो के माध्यम से, अपने चैनल के माध्यम से। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट भी करें। फिर मिलते हैं किसी और मुद्दे के साथ।